हरे कृष्णा, राधे राधे दोस्तों। षटतिला एकादशी कब है? 27 जनवरी या 28 जनवरी को पूजा कैसे करें और षटतिला एकादशी को छह प्रकार से तिल किस प्रकार से प्रयोग करने हैं जिससे पूजा का फल मिले, तो यही जानकारी आज हम आपके लिए लेकर आए हैं। षटतिल एकादशी के दिन भगवान विष्णु जी की पूजा का विधान है। षटतिल एकादशी के दिन जो भी व्यक्ति पूजा करता है उसको स्थायी लक्ष्मी की प्राप्ति होती है, उसके जीवन में अन्न धन की कभी कमी नहीं रहती। तो षटतिल एकादशी इस बार 28 जनवरी को पड़ रही है। 28 जनवरी 2022 दिन शुक्रवार को षटतिल एकादशी का व्रत रखा जाएगा। तो आइए जानते हैं षटतिल एकादशी का शुभ मुहूर्त। षटतिल एकादशी का शुभ मुहूर्त दो घंटे नौ मिनट का है। पूजा का शुभ मुहूर्त 28 जनवरी दिन शुक्रवार को सुबह सात बजकर ग्यारह मिनट से नौ बजकर बीस मिनट तक रहेगा। अवधि दो घंटे नौ मिनट की है। तो इसी बीच में आप लोग पूजा कर लीजिए। तो मित्रों, पूजा की विधि इस प्रकार है। इस दिन आप भगवान लड्डू गोपाल जी का, विष्णु भगवान का, लक्ष्मी जी का, जो भी भगवान के स्वरूप आपके पास हैं, उनका प्रातःकाल स्नान कराएं। विष्णु भगवान जी को बढ़िया सुंदर वस्त्र पहनाएं, सुंदर सा श्रृंगार करें। भगवान जी को इस दिन आप धूप दीप नैवेद्य अर्पण करें। तिल का प्रयोग इस दिन अवश्य ही करना है। भगवान विष्णु जी के भोग में तिल के लड्डू, तिल से बनी कोई मिठाई अवश्य ही भोग लगाएं। पंचामृत का भोग लगाएं। इस दिन अन्न ग्रहण नहीं करना, इस दिन फल आहार ही करें। हो सके तो इस दिन एक एक समय ही फल आहार करें। तो अब हम आपको बताते हैं कि आप छह प्रकार से कैसे तिल का प्रयोग इस दिन कर सकते हैं। षट तिल एकादशी यानी छह प्रकार से तिल का प्रयोग इस दिन किया जाता है। इस दिन जब भी आप स्नान करें तो नहाने के जल में कुछ तिल के दाने डाल लें और साथ में गंगा जल की कुछ बूंदें। उसके बाद इस दिन नहाते समय आपको साबुन का प्रयोग नहीं करना है। तिल को मिक्सी में पीसकर या सिलबिट्टे पर पीसकर उपटन बना लें, उसी से ही शरीर पर उपटन लगाकर नहाना है। इस दिन मित्रों पूजा के बाद तिल से हवन जरूर करना चाहें चाहिए। चाहे तो आप घर में एक छोटा सा हवन कुंड ले लीजिए या कोई बड़ा सा दीपक मिट्टी का ले लीजिए, उसके अंदर कुछ लकड़ियाँ डाल लीजिए या कपूर डाल लीजिए। कपूर के ऊपर कुछ दाने तिल के डालकर आप हवन कर सकते हैं। 108 बार ओम नमो भगवते वासुदेवाय मंत्र का जाप करके आप घर पर आसानी से हवन कर सकते हैं। इस दिन तर्पण भी तिल से ही करना चाहिए। जब भी सूर्य भगवान को जल दें इस दिन तो जल के सूर्य भगवान के लोटे में कुछ दाने तिल के मिला लें। इस प्रकार तिल से ही इस दिन भगवान सूर्य का आपने अर्घ देना है। तिल का दान तो इस दिन बहुत बड़ा दान माना गया है। तिल का दान करने से स्थायी लक्ष्मी जी का निवास घर पर होता है। तिल से बनी चीज़ों का सेवन करना चाहिए। तिल की ही मिठाई का भगवान जी को भोग लगाएं, तिल खुद भी खाएं। इस प्रकार 6 प्रकार से तिल का प्रयोग इस दिन बताया गया है। नहाने के पानी में, उपटन लगाने में, तिल से हवन, तिल से तर्पण, तिल का दान और तिल से बनी चीज़ों को सेवन करना और भगवान जी को भोग लगाना। इस प्रकार 6 तरह से तिल का दान इस दिन करना है। इस बार षटतिला एकादशी 28 जनवरी दिन शुक्रवार को रखा जाएगा और 6 प्रकार से आप तिल को इस दिन जरूर ही प्रयोग करें। फिर देखिए आपके जीवन में आ रही सभी समस्याएं खत्म हो जाएंगी। धन अन्न की कमी घर पर नहीं रहेगी, धन और अन्न में वृद्धि होगी, स्थायी लक्ष्मी जी का वास होगा, आपके जीवन की सभी समस्याओं का अंत हो जाएगा, नौकरी में तरक्की होगी। अगर आप अच्छी नौकरी चाहते हैं वह नौकरी मिलेगी, घर में भी धन की कोई कमी नहीं होगी। तो इस प्रकार मित्रों, इस व्रत को अवश्य ही करना चाहिए। इसका महत्व बताना तो संभव नहीं है, इतना अधिक महत्व इस व्रत का है। एक व्रत करने से ही आपको सब कुछ मिल जाता है। तो 28 जनवरी दिन शुक्रवार को आप व्रत कीजिए, तिल का अच्छे प्रकार से प्रयोग कीजिए और 29 जनवरी दिन शनिवार को व्रत का पारण किया जाएगा। सुबह सात बजकर ग्यारह मिनट से नौ बजकर बीस मिनट तक व्रत का पारण कर लीजिए। व्रत का पारण करने के लिए आपको पंडितों के लिए भोजन के लिए या तो आप कुछ पैसे निकाल दीजिए या पंडित जी के लिए भोजन की थाली बनाकर उनके घर देकर आ सकते हैं, या पंडित जी को अपने घर भोजन के लिए बुलाकर उन्हें अन्न अवश्य ही खिलाएं। तो इस प्रकार मित्रों, व्रत का पारण पूजा विधि आज हमने आपके साथ शेयर की। अगर आपको यह जानकारी अच्छी लगी है तो प्लीज़ हमारे चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें, लाइक एंड कमेंट भी करें। कमेंट बॉक्स में जय श्री कृष्ण अवश्य लिखें।